जहीन अलोप्यू एक न्यू टॉपिक एक न्यू सब्जेक्ट हमारे ग्याट से एक न्यू सब्जेक्ट आज हम फोकुस करने वाले हैं जैसे कि अल्रेडी हमने इस्ट्री के बारे में डिसकेशन किया अज एक नए टॉपिक आज के लेक्शर में हम स्टार्ट करने वाले इंडियन फिनलिक्स इसको को आज कयाता अर्थशासर भारता अर्थशासर तो इसको पहले समझ लिये बाद में उदर जाते हैं क्लास पहले इसको समझ लेंगे बाद में वहां पर डिसकेशन करते हैं तो कंसेप्ट हमें पहले पता होनी चाहिए जैसे इंडियन एक को नामिक्स यह जो गगरता है इतना इसमें ज diving जहने घृट शाएब टरेग इसकेशन है यह को नामिक्स और दूसरा इकोनामिक से भी ज्यादा एक वर्ड यूज करते है वह एकोनामी इकोनामिक्स एड एकोनामी जन्रली हम इंडियन इकोनामिक्स या यूसे इकोनामिक्स या रुशियन इकोनामिक्स यह वर्ड उजने करते हैं रिंडियन एकोनमी थिक ही नहीं ऐसे एक नामी रंस्यन इकोनमी इस तरा की वर्ड हम यूज़ तो जनरली यहां पर हम जो है इकोनामी वर्ड यूज करते हैं तो दोनों वर्ड में क्या फर्क है यह हमें फस्ट पाल इसका पता होना चाहिए अभी इकोनामिक से सब्जेक्टे में फस्ट पाल आपको बता दू यह समझने के लिए थोड़ा सा हमें अपना लेवल थोड़ा उच्छा करना होगा यह थोड़ा सा डिफिकल्ट नहीं कहूंगा बट इसको सुरू से अच्छे से फोकस करोगे तो यह ध्यान में आएगा और बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक है कॉंपिटिट्वी एक्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट टॉपिक है इसलिए हम देखते हैं इससे रिलेटेर मिनिमम मैंने आपको कहा है कि यह फाइव से सिक्स कोश्चन आए यह था इसको अच्छे से फोकस करना ध्यान में रखना इससे रिलेटेर जो भी चीज़े बेसिक से रिलेटेर एंड कर तो हम कंसेप्ट पे ध्यान देरें यहाँ पर दोनों वर्ड में क्या फर्कत ध्यान में रखिंगे जै से कोश्या नॉमिक्स किस Whoo जो है एक सब्जेड का नाम है इस misery होता है जोग्र॑मिंस होता है उस तरह को नॉमिक सिन आरतर शास्र एक सब्जेक्त है वर्ट economy यह जो word use किया जाता है when the economics applied applied किया जाता है application होता है economics का जब economics का application होता है इस economics का application होता है तब उसको कहेंगे economy समझ माया economics का जब application होता है जहां जहां economics use किया जाता है वहाँ उसको कहा जाता है economy समझ माया use application कोई भी चीज़ का वहाँ पर process जब होता है process जब होता है that means जैसे general हम कहेंगे यह noun है और यहाँ पर verb है समझ माया इस language में यह यहाँ पर कुछ ना कुछ action हो रहा है जब इस noun का कुछ action होता है जब उसका verb बन जाता है उसको कहेंगे economy यहां तक समझ में आया यह title से समझ में आया तो Indian economy के बारे में हम discussion करने वाले हैं वैसे जादा history में नहीं जाएंगे इसकी दो टाइप की history है but first of all हम उस title को यहाँ पर classified कर रहें उसको explain कर रहें इसलिए हमें पता होना चाहिए तो economics यह जो वर्ड है यह प्रापर वर्ड एक Greek वर्ड से create हुआ है ठीक है तो यह जो Greek वर्ड है ओकिनो नॉमिक्स ओके यह जो वर्ड है इससे यह create हुआ है तो यह दो वर्ड है इससे ओकॉस ठीक है और नॉमिस नॉमस ऐसे दो वर्ड से यह वर्ड बनाए इको नॉमिक्स जो है ओकॉस नॉमिस ऐसे दो वर्ड से बनाए यह ओकॉस जो होता है इसका मिनिंग होता है हाऊस हाउस और नौमिस का मतलब होता है टू मैनेज तो ये वर्ड ग्रीक में furs t of all हुस किया गया हाउस मैनेजमेंट के लिए इनो कोई कंट्री के लिए यूज किया गया नहीं इंडस्ट्री के लिए यूज किया गया गेंडरले हम एकोनामिक्स की चीज आती हमारे दिमाग में, तो हम कंट्री के बारे में या इंड़स्ट्री के बारे में खास करके सूस्टे, बिजनेस के बारे में. बट फरस्ट अप अल यह वर्ड जो है, और होारीजनल वर्ड जो है हाउस मैनेजमेंट से आया है. ि नाइ टो यह सुएज्टी के लिए हूट मैनेजमेंट के लिए था जेन्रल Hindi होस्ट मैनेजमेंट हीये फाउंडेशन मैनेजमेंट होता है कि कोई भी कंड्री कोई भी icon कोई भी इंस्टिटूशन कोई भी इंडस्ट्री उसका बेस्ट होता है वह हाउस से या होम मैनेजमेंट से स्टार्ट होता है जिसका होम मैनेजमेंट सही हो उसका आगे का मैनेजमेंट सही होता है एक चीज होती है जो परसन अपना होम मैनेजमेंट अच्छे से करता है वह आ जेनरल ही कहते हैं, economics कोई बहुत बड़ा subject है, ऐसा नहीं है, हमसे अलग है ऐसा नहीं है, यह subject हम से जुड़ा है, हमरे home management से जुड़ा है, जो हमारे family में करते हैं, father हो, mother हो, या जो भी earning करने वाला person है, और जो earning करने वाला नहीं भी है, वो दोनों मिला कर यहां पर home management करते हैं वो क्या करते है वो हमारे नीड्स को नंबरिंग करते है फस्ट अबॉल क्या सोच जाता है घर में जनरली फर एक्जामपल हम अगर देखेंगे तो कितने पैसे आएंगे या आए घर में और कितने पैसे जाने वाले बट यह जो question mark है पैसे जाने वाले इसका भी numbering किया जाता है first of all important देया जाता है fundamental needs के लिए देया जाता ही कि नहीं तो वो needs जो है उसका जो numbering है वो हमारे numbering हमारे जो planning करने वाले वो numbering करते कि पहले क्या करना है यह चीज़ करनी है घर में नहीं बाइक लेनी है या हमारे बच्चे की fees paid करनी है ऐसे दो needs होता है तो यहाँ पर important दिया जाता है education के लिए education के लिए important दिया जाता है यह जो दुसरा जो है इसको थोड़ा सा delay करके या इसके लिए दुसरा management करके वो solve करने की कोशिश हमारी home में जनरली चलता है तो इसका numbering जो है यह numbering important कई घुमने जाना है या घर में कुछ चीज लानी है दोनों similar होता है बट priority दी जाती है कि कौन सा important है यह depend on priority होता है इसलिए तो priority बहुत important होती है हमारे home management में या economics में priority objective यह जो word है यह बहुत important है हमारी economics में ठीक है तो basically यह home management से word आया है जिसको हम economics कहते है और economics जब economics use होता है उसको economy कहते है next one economics क्या होता है generally इसके simplify यहाँ पर defined की है definition दी है तो economics क्या करता है study of the use scare resources and satisfied unlimited human wants अभी देखें इस definition में क्या कहा है कि ऐसे resources हमारे पास जो available है वो कैसे है बहुत ही limited है कम है और unlimited हमारी needs है human needs कैसे होती है unlimited होती है यह define note out कर लो आप अपके notebook में तो हमारी जो needs है हमारी जो जरूरत है वो unlimited है बट हमारे पास जो resources है वो limited है तो इसको दोनों को एक दूसरे से management करना इसका दोनों का combination बनाना ही economics है that means कुछ चीज़े हैं हमारे पास और उसको use करना है तो यह जो चीज़े है वो limited है और वो जो हम चाहते हो unlimited है यह समझे आप तो उसको ही economics कहा जाता है जो available चीज़े हमारे पास अभी ऐसी कौन सी चीज़े वो unlimited है अगर हम बुद्धिजम के philosophy में जाएंगे तो वहां पर हर एक क्रेव की इसको लिख लिज़े आपका ध्यान नहीं है यह भी थोड़ी सी आदट डालिए इसको psychology में कहा जाता है stimulus variation जब लिखते लिखते भी ध्यान देना एक साथ दो चीज़े करना जब मैं यहां पर बोल रहा हूं तो लिखता भी हूँ बोड़ पे आपके इसमें देखते हो यहां पर आपके कान इधर होने चाहिए यह सिखना पड़ेगा आपको इससे increase होता है आपका learning process increase होता है चलो लिख लिए आपने ध्यान दिजी का पर थे मैं नीड्स के बारे में बता रहा था अगर हम फिलोसौफी में जाएंगे तो बुद्धिसम में कहाए कि हमारी जो will है हमारी जो क्रेव है इसको मनिशा का जाता है इच्छा का तो यह आनलिमिटेशन यह से जो है यह पहले से माईव जाते है और रहांनलिमिटेट नहीं होता तो डिवल्लेमेंट भी नहीं होती है ताद क्षसकता सब्सक्राइंब उसके स्वग includes निकालना फिर वो आगे बढ़ता है इंसन तो इसलिए economics क्या करता है जो resources हमारे पास है उसको और जो हमारी needs से उसका combination बनाना for example अभी दुनिया सर्च कर रही है कि water पे कैसे विकल चल सकती है कर रही कि नहीं दुनिया यह सर्च कर रही है कि अभी solar energy हम विकल में कैसे यूज कर सकते हैं हम तो another use कर रहे हैं आज में यूज कर रहे हैं घर पे solar panel लगा रहे हैं घर में electric car ले ली यूज हो रहा है इंडिरेक् इसके विश्चे से हमारे बहुत रियर है फार एक्जामपल पेट्रोल डिजल इसलिए हमने क्या कहा जौन लेमिटेड है उसकी तरफ गए हम ने सोचा इंसान ने सोचा हमने जाए जो इकोनॉमिकल मैनेजमेंट करना है हमें जो विकल के लिए ट्रांस्पोटेशन के लिए जा पर पेट्रोल डिजल इनकी प्राइस इंक्रीज हो रही है, जो पलूशन क्रेट हो रहा है तो स्की उपर सलूशन क्या है waterproof इकषए वगेरा एक्रिक ट्रांसपोटेशनinator इसके क्या करेंगे, नाशनल रिसोर्सेज उसकरेंगे, घर पे लगाएंगे, सोर पैनल, उसकी इलेक्रिसिटी जनरेट होगी, फिर वो विकल में उसकरेंगे, पोलुशन भी कम हुआ, पेट्रोल डिजेल भी जो एक लिमिटेड हमारा सोर्स है, वो भी हम वहाँ पर बचा सके यह गवर्मेंट या कोई भी आम इंसान सोच रहा है, इसको ही मैनेजमेंट, इसको ही इकोनामिक्स कहते हैं, समझ में आए आपको, इकोनामिक्स की डेफिनेशन यही है, कि जो हमारे पास सोर्सेज हैं, उसको हम यूटीलाइज कैसे करेंगे, या उसको खतम कर देंगे, कोई भी इंडिया में जैसे सेव टाइगर की मोहिम चलती है, मिशन चलती है, चलती है कि नहीं, टाइगर शेव होने चाहिए, क्यों, बिकोज बहुत कम है, वर्डवाइड बहुत कम है, कम हो जाएंगे तो क्या होगा, हमारी फूड चेंज हो है, वो कोलाप्स हो जाएगी, यह पता है, हर एक चीज, हर एक जो चीज है हमारे नेचर में, वो इंपोर्ट हैं हमारे सरकल के लिए, फूड चेंज के लिए, हमारे रेंचेंज के लिए, हर एक चीज के लिए, आइटमोस्पेर के लिए, वो जरूरी है, ऐसे कोई चीज नहीं कि जो जरूरी नहीं है, इस जीज उस करते हैं आप management करते हो आप time management करते हो एकजाम में जब paper लिते हो आपका time management होता है वह भी economics के एक part है हर एक part management जहाएगा वो economics का भी part होगा ते इसलिए हमें definition समझ में आते है कि उसका ही part है कि देखे ikonomics में कौन कंझ से जनरली concept होती है किसे रिलेट होती है economics, fundamental of economics concept, इसमें fundamental of economics यहाँ पर का है, economics is the part of social science, which is the associate with a study of, किस किस का study करता है सब्जेप, that's mean इसमें दिया है the scope of economics, economics, in short economics का scope क्या होता है, उसका विश्तार क्या होता है, limitation and scope, यहाँ पर explain किया है, economics concept कुण कुण से होती है, first of all, production, जो industries से related है, production, household, distribution, यह यह जो है, सारी चीज़े इससे related, यह सारे known चीज़े है, हमें एक industries यही वर्ड सबसे ज्यादा important लगता है, इसमें, because industries में यह सारी चीज़े, goods वगेरा, यह सारी चीज़े उसमें आती है, तो इसलिए government, भी एक economics का ही management का part है, यह decision making, यह भी economics का part है, अभी मैंने time management का part of importance बताया आपको, वो भी decision making में ही आता है, decision making भी is the part of economics, तो यह सारे subject distribution हुआ, यह सारे subject, जो हम वितरन करते हैं, वो भी सारे economics के ही subject है, तो जब जब यह सारे word आएंगे, इसमें economics होगी, decision making, वहाँ पर भी, अभी कोई हम emotionally या कोई हम intelligently कोई decision ले रहे, उसके behind economics होती है कही न कहीं, उसके behind management होता है, अगर कोई mentally हम decision लेते हैं, emotions are related, तो वहाँ पर भी satisfactory, unsatisfactory ऐसी दो factor आते हैं, तो वो वहाँ पर management होता है, और जहाँ management है, वहाँ पर economics होता है, तो यह part है economics के, industries खास करके production, यह distribution, यह सारे part जहाँ पर economics आता है, और यह important parts है economics के, त्रिप concept समझने के लिए यह, success of economical planning, अभी economical planning success करने के लिए कौन-कौन से ऐसी चीज़े होती है, जो हमें पता होने चाहिए, यहाँ पर देखिए, बहुत सारे point दिये, increase the national income, rise in the per capita income, अभी national income कब increase होगा, जब per capita income increase होगा, per capita को कहा जाता है, दर डोही, उत्पन्न, ओके, दर डोही, एक डोही, किती कम होता है, एक नहीं, तो यह per capita, जो income है, वो इफेक्ट करता है, national income पर, per capita increase होगा, तो national income increase होगा, तो यह important point है, उसके बाद, increase the saving and investment, अभी दो opposite word दिये यहाँ पर, और दोनों भी important है, saving also investment, saving क्यों इंपोर्टेंट है, यहाँ पर कुछ percentage saving भी होनी चाहिए, security के लिए, और investment, investment को कहा जाता है, economics में, investment को कहा जाता है, अगर money investment हो, तो उसको कहा जाता है, capital, जो पैसा दोड़ता है, उसको कहेंगे, capitals, राजधनी वाला capital नहीं, capitals, okay, जो पैसे दोड़ते, दोड़ते that means, जो पैसे से पैसे कमाते, होता है, कभी-कभी loss भी होता है, मगर जो पैसे invest करका है, उसको हम capitals कहते हैं, जो पैसे हम एक बड़ उसके before the savings, savings भी important है, जितना savings है, उसका comparisonly, capitals और savings को हमको balance करना होता है, तभी economical stable होता है, economical stability आती है, तो saving भी important है, तो जो इसको balance कर सकता है, वो successful economical planning होती है, खास करके हमारे Indians, इसमें बहुत ही आगे, इसलिए हम अभी बहुत growth कर रहे हैं, हमने recently आप देखे, economically हम अब third place पे आये हैं, इसी month, अगर हम economically condition के बारे में सोचेंगे, तो हमारा भी third है, पहले हम fourth में थे, first EUA से, second China, third Japan, fourth India था, भारत था, अभी Japan को भी हमने पीछे चोड़ दिया है, because savings and investment, यह दोनों भी focus पे हम balance कर रहे हैं, और हमारे Indians की पहले जो mentality थी, वो savings की mentality थी, बट जब से, नोट बंदी हुई है, यह करोना प्रेड आया है, तो तब investment के बारे में, share market के बारे में, ज़्यादा aware हुए हैं लोग, जैसे लोगों को after नोट बंदी पता चला, कि ज़्यादा saving करेंगे, तो उसके उपर भी ban हो सकता है, government, वहाँ पर कुछ decision यह mentality के ऐसा होता नहीं है, but black money रहा तो कितना dangerous होता है, लोगों को पता चला उसके बाद वे, लोगोंने खासकर के बाद में पैसे road पे पेक दिये, बहुत सारे newspaper में भी पढ़ा होगा, कि road पे पैसे मिल गए, bag बर के मिल गए, कई उड़ा डाले, तो यह जो होता है, यह इस कारणिया बहुत सारी reason होते हैं, लोगों को पता चला है कि यह पैसे saving न करके, इससे जो income होने वाला है, उसको अगर investment करते हैं, उससे ज्यादा income होगा, और वो भी एक safety है, इसलिए लोग investment करने लगे, तो यह एक proper economical success हमें planning इंडिया में हो रही है, इसके बाद institutional and the technical changes in the agriculture, अभी इंडिया के बारे में खास करके, हमारे भारत के बारे में, कि हम agriculture country है, हमने first fire plan हमें पढ़ना है, इसमें जापर agriculture, irrigation and power process को important दिया था, फूड ग्रेंड को important दिया था, agriculture development हमारे fundamental needs से बहुत close है, उसपे depend है हमारे fundamental need, जो हम food खाते है, that's why यहाँ पर agriculture में changes, कौन से changes चाहिए, वहाँ पर technical changes, और आज बहुत सारे technical changes आ रहे है, हम यहाँ पर modern agriculture farming कर रहे है, हमारी modern farming है, यहाँ पर हर एक model चीज हम यहाँ पर agriculture में use कर रहे हैं, एक food grain में fulfilled country हम बन गए है, जो import में सबसे आगी थी, because हम population बहुत बढ़ी थी हमारी, अब हम export में बहुत आगे हो रहे हैं, बहुत सारी चीज हों में, ऐसे बहुत सारी चीज है, इसमें हम topmost पर है, हम export में 4th, 5th rank में हम coal में हैं, शुगर में भी हम 2, 3, 4 number के कोई rank में है, जूट में number 1 पे हम, iron में भी 2, 3 rank में, word wide में बता रहा हूं, जो important important चीज होती है, उसमें export में हम बहुत आगे, agriculture products यहाँ पर export में बहुत आगे हम, even copper, iron, यह जो चीज है, electricity, यह सारी चीज है, petroleum, diesel, यह सारी चीज है, yes, इसमें, मसाले जो है हमारे, इसमें भी बहुत आगे हम, इसमें export कर रहे है, इसी बहुत सारी चीज है, जहाँ पर, और खास करके, technology, जो हम वहाँ पर export कर रहे है, technology, हमारे software, हमारे computers, hardware, हम word में top one है, that means, यहाँ पर, जो agriculture development की बात हुई है, जिसमें technology आने चाहिए, आज भी देखिए, यह बहुत, बहुत development की एक चीज है, अगर हम महारस्ट के बारे में सोचेंगे, गाव गाव जाकर देखिए, हमको नहीं पता होता है, educated लोगों को बारिश कब होने वाली है, मगर वो जुड़े रहते हैं, हमारे climate department से, और हमारे महारस्ट के एक्जामपल देंगे, तो पंजब डग का नाम आपने सुना होगा, जो climate के बारे में बताते हैं, कि morning में 11 बचे बारिश होने वाली है, और 80-90% उनके जो यह होते हैं, वो जो बताते हैं कि इस तारीक को यह बारिश होने वाली है, यह हमारा department भी बता रहा है, टेक्नोलोजी का यूज करके, तो agriculture development के लिए बहुत important हुआ है, उसका use हुआ है, यह ध्यान में रखेंगे, तो यह जो टेक्न जान में टेक्नोलोजी है, फल्टिलाइजर देने में टेक्नोलोजी है, आज हम देखते हैं कि ड्रोन किस कीस के लिए यूज किया जाता था, पहले हम देखते हैं जनरलि मेरे सेरी मिन में या कोई बोड़े प्रोग्राम में देखते हैं, यह कितनी बड़ी development है, फार्मिंग मोबाइल में ऐसे बहुत सारे आप बनाए अग्रिकल्चर के लिए कोई प्लांट में अगर कुछ हो रहा है कुछ डिसिस आ रहा है अगर फोटो निकालकर डालेंगे वह आप में तो आप बताएगे कि कौन सा फल्टिलाइजर यूज करना चाहिए इसलिए तो अग्रिकल्चर जो डिपार्मेंट रहा है वह अभी एजुकेटेड लोगों का काम है और एजुकेटेड लोग जो है और एजुकेटेड का मतलब जो पढ़ने सकते यह नहीं कहना है जो नहीं यूज करे वह बहुत पीचे जो यूज करे वहां पर डेवलप्स हो रहा है उसके बात इंड़ करेंड़ देवलेट की इकेम कंणीक इंड्क कीड़ हो है यह ऊंवरेट यह रहत है इकोनोमी कर रहे मंगों कि फाल्ओ करक्टर क्या ओता है नहीं करेंग हो सब्रत क्रथेंगों का बांकिंग जो हमगे यहां जोऊती तो यह सारी चीज है यहां पर infrastructure में आते है social infrastructure हमारी society उसकी तरह सोचती है क्या economical सोच है क्या हमारी economical development की सोच है क्या society का इसलिए infrastructure socially भी increase होना चाहिए कि एक economical infrastructure के साथ employment employment भी है जब employment सब्सक्राइब मिलेगा तभी तो success होगा economics का और internationally trades जो जाक्तिक व्यापार है उसके बारे में भी सोचना यह economical development है सिर्फ कोई country sufficient बन गई फूड में another किसी चीज में तो उसको success आज उस level पर success नहीं कहा जाता है अगर वो internationally बहुत बड़े trade करें व्यापार करें तो उसको एक success country कहा जाता है समझ में आया आपको तो यह सारे basic चीज़े थी economics से related जो हमें पता होनी चाहिए इसलिए हमने economics के बारे में यह discussion किया उसके बाद हम focus करेंगे इस topic पे चलो तो यह हो गया basic economics का basic what is the economics what is the economy उसके बाद original origin word उसके बाद definition of economics उसके बाद हमने कुछ पॉइंट देखें जिस पे economics base है limitation scope देखा economics का उसके बाद कुछ economic success होने के लिए कौन से point important उसके बारे में हमने discussion किया अभी main topic पे आते इंडियन economy जो base है वो base है हमारे five year plan पे अगर हम पहले से अगर देखते five year plan यह base है हमारी इंडियन economy का और five year plan फाइव इक्यू फाइव इक्यू यह धान में रखेंगे यह question पुछा करो हर तब आपको वो टाइटल समझ माएगा फाइव एक्यू यू यूज किया फाइव यह प्लान कि वेरी गुड जन्रली हमारे इंडिया में हम देखते कि डेमोक्राशी है और डेमोक्राशी में हमारी संसद है और संसद का जो इंपोर्टन पार्ट है फर्स जो उसे लोग सभा उसके जो मेंबर्स है एक्जिकिटिव्स है प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट यंपी यह स्टेट में आते हैं वहाँ पर लेजिस्लेटिव असेंबली है उसका जो डूरेशन देखते हैं तुनियर देखते हैं प्रेड उनका five year है चीफ मिनिस्टर का five year में अब ग्राम पंचेत में अभी अभी हमने यहाँ पर डिसकेशन किया उसका प्रेड कितना है फाइएर है, सरपंच का कितना है फाइएर है, अगर कोई भी परसन, कोई भी नय एक्जिकिटिव कोई भी वहाँ पर गवर्नेंस आ रही है तो उसको एकलिस फाइएर वो उसका प्लान रहे, that's वाई यहाँ पर फाइएर प्लान इंडिया में एड़ ओफ हुआ बट डाइरेक्ली फाइएर प्लान अड़ ओफ हुआ तो फाइएर प्लान ऐसा हम नहीं कह सकते, इसकी भी हिस्ट्री है, और उसकी दो टाइप्स के हिस्ट्री है फरस्ट अपाल फोकस करते हैं, फादर आफ इकोनोमिक्स, इनको कहा जाता है उनका नाम है Adam Smith Adam Smith, यह question आया है, NDA में पुछा है, उनके book का नाम उनका book का नाम क्या है? The Wealth of Nation, इस जो book है यह relate करेगा इकोनोमिक्स से, और इन इस book, Adam Smith explain the micro-economics, इन्होंने important दिया micro-economics के लिए जो हमने बाद में 9th 5-year plan में adopt किया, focus किया, growth of economy and the focus on microeconomics, यह वहाँ पर priority थी 9th 5-year plan में, 10th 5-year plan में, but worldwide, Adam Smith ने यहाँ पर एक book लिखा, जिसका नाम था, The Wealth of Nation, और इसमें इनोंने microeconomics and demand and supply theory का importance बता है, अभी demand and supply theory क्या आए class? सभी attention में बैटिए, जान दिजिए, economics का base जो होता है, वो होता है, demand and supply, demand, supply and rate, ऐसी तीन चीज़े में आपको बताता हूँ, यह economics का base है, generally हमें पता भी है, मगर theory यह रखी, इसको importance दिया है, इसलिए तो यह economic subject बना, यह तो एक छोटा पार्ट है, एक subject कैसे बना, इसको scientifically वहाँ पर एक अच्छा इसका धाचा बनाया गया, demand, demand that means मागनी, demand कितनी हो रही है कोई चीज़ के लिए, और उसका supply, supply ने पुरो उटा कितना होता है, supply कितना होता है, और उसके depend होता है उसका rate, for example, अगर यह chalk है, यह chalk है, यह एक ही chalk है, और यह chalk लेने वाले 10 लोग है, chalk कितना है, एक ही है, इसको लेने वाले कितने है, 10, तो इसका meaning, यह क्या है, यह demand पे एक product है, demand पे एक product है, उसको लेने वाले 10 है, तो इसका supply अगर 10 लोगों को हो सकता है क्या, इसको लेने वाला कोई, एक ही होगा, that's mean, जब demand ज़्यादा होती है, supply कम होता है, तो उस चीज के, उस atom के जो rate है, वो क्या हो जाएंगे, increase हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे, एक ही नहीं, generally बढ़ते हैं, उसका एक prayer limitation भी होता है, rate बढ़ते हैं, वहीं चीज उल्टी करेंगे, एक ही चौक है, और इसकी demand ही नहीं है, demand ही नहीं है इसकी, बहुत कम demand है, और पड़े बहुत हरे चौक पड़े है, बहुत चौक पड़े हैं, और उसकी demand ही नहीं है, तो वो क्या होता है, जब demand कम हो, supply बहुत ज़ादा हो, तो rate क्या हो जाते हैं? कम हो जाते हैं तो यह जो थेरी है economics की इस थेरी को Adam Smith ने important दिया और micro economics को भी important दिया पहले जो है micro economics का example मैं आपको बता दूँ तैसे वहाँ पर society का वड़ी economics के साथ infrastructure social infrastructure का example मैं आपको देता हूँ social infrastructure भी कितना important है अगर हम देखेंगे आपके generation को पता है नहीं मुझे लगता है आपके चार आने आठ आने यह पता है आपको 50 पैसे 50 पैसे पता है इसको का जाता था आठ आने 25 पैसे पता है आज दिखते हैं हमें market में कई पर दिखते हैं government ने बैंड किया government ने कोई भी officially बैंड ने किया society ने बैंड कर दिया क्यों बैंड कर दिया यह कि नहीं 50 पैसे के एक चकलेट पचास पैसे के कितना यह थे दस आती थे कि नहीं यह चीज होती थी मगर उस चीज से अभी कुछ आ रहा है market में उसका यूज हो रहा है उसके पहले यह भी था दस पैसे पाच पैसे था कि नहीं यूज था हमारे जनरेशन में हमने यूज कीये यह, कोई यूज कीये बट जब जिसका वै यूज genius होता है वह thi अन्यूज होँ जाती है तो आके मैटिकली आसी का इसको कर दे जो हना डी यह उसका यूज नहीं होता है तो जब होता है था है तुब ही तो वह सारी चीज होता है इसके लिए इंस vice को importance दिया और micro economics का example में दे रहा था micro economics that means कोई जो चीज है उसका valuation होता है उसके बहुत सारे valuation है उसका और भी बहुत सारी चीज है जैसे हम एक newspaper में मैंने कई पड़ा था बहुत बार हुआ ही है कि एक bank का नाम नहीं लुगा एक reputed bank हमारी nationalized bank इंडिया की वहां के एक manager ने क्या किया कि उस manager ने दो करोड का वहां पर corruption किया दो करोड का corruption किया वो manager ने और एक साल किसी को भी पता नहीं था उसने पैसे चुराए दो करोड अभी कोई बैंक से दो करोड रुपए चुराता है तो यह तो पता होना चाहिए पता चलता है ठीक ही नहीं मगर उसने यह micro economics use किया यह आपको यूज करने के लिए नहीं बता रहा हूं है एक awareness के लिए बता रहा हूं किक है आप भी बैंक होड़र बनों के आगे जाकर इसलिए बता रहा हूं माइक्रो एकोनोमिस क्या होता है वह इतना intelligence था उसने वह यहां पर डिविजन लेवल पर स्टेट लेवल पर मैनिजर था तो उसने क्या किया हर एक अकाउंट से 50-50 पैसे चुराएं और वह continuously चुरा रहा है अगर किसी के अकाउंट से 50 पैसे जाते है तो कोई बैंक होड़र है उसको दिमाग में रहता है कि 50 पैसे चुरी होगए उसके दो रुपए भी गए तो वह लगता रहे यह SMS के चार्जेस होगे यह Government के कोई चार्जेस होगे यह SMS आया उसका कोई चार्जेस होगा तो उसका वैलूशन नहीं रखता है वह बगर उसका वैलूशन कब बना जब लाखों लोगों के अकाउंट से उतने पैसे चोरी हुए होता ही कि नहीं तो यह Micro Economics है अब यह निगि किया तब बाकि वह आपर पता चला कि इसने हर एक अकाउंट से इतने पैसे जुरा है और वह कंटिनियूसली हर मन्त वह कर रहा था इसके कारण उसके पास पैसे हैं यह वह एक निगिटिव एक्जामपल एक एक Micro Economics का एक पोजिटिव बहुत अच्छा एक्जामपल मैं आपको देता हूं हम सोशेल मीडिया पर एक मैसे देखते है कि कोई ऐसा एक बच्चा है और उसको ऐसे एक बीमारी है और वह बीमारी बहुत बहुत ज्यादा पैसे लगने वाले उसको उसको लगने वाले 50 लाक् पावर्टी बहुत गरीब है मगर ऑपरेशन करना है और उसके लिए यह चीज़े चाहिए तो आप डोनेट कीजिए कितना डोनेट कीजिए 1 रूपीज या 10 रूपीज 1 रूपीज डोनेट कीजिए अभी हमारी पॉपुलेशन देखेंगे जो सोशेल मेडिया पे उसमें से 5% बी लोग डोनेट करते हैं 5% कह रहा हमें 2% भी कहता हो तो वो 50 lakhs हो जाएंगे समझ ऊँटाया यह अर्सों एक पॉजिटी एक्जामपल माइक्रो एकोनामिक्स का तो एकोनामिक्स कहां कहां कां करते हैं ध्यान के एक रूपीज जो हुता है या 10 रूपीज जो होते है व 1-1 रुपीज जमा करके उनको एलेक्षन लडने के लिए खडा करते हैं, और वो जितके भी आते हैं, 1-1 रुपीज, 10-10 रुपीज देकर खडा करते हैं, और वो जितके भी आते हैं, यह भी एक इसले Adam Smith हमरे ले इंपर्टन हो जाते है so class there are two types history of Indian five year plan first is the international history and second is the national history so first of all we have focus on international history हम focus करेंगे first of all international history international history economics की या हमारे fire plan की international history क्या है यह भी हमें पता जाएं कि यह fire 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 कहां से आया यह fire इसकी history क्या है यह हमें पता हो ली चाहिए तो first of all हम history पर focus करते ही यहां पर कि यह कहां से आया है fire में जाना है हमें fire में हमने internationally कहां से लिया है तो Adam Smith जिन्होंने base रखा उसके पहले economist नहीं था क्या तो था राजा महाराजा के प्रेड में था उसके लिए हम देखते हैं बहुत सरे example मैंने तो आपर आपको वह example भी दिया ग्राम ग्रामनी का जैसे वह administration से रिलेटेड है वह टैक्स से रिलेटेड भी तो है है कि नहीं जहां पर किसी गाव का जो हेड है जो ग्रामीनी है उसके साथ साथ एक टैक्स कलेट करने वाला तो है यह हम देखते हैं पहले वेदिक प्रेड में जो कुल करनी वगएरा यह जो आप सरनेम बन गए किसी कोई कास्ट बन गई पहले तो यह सारी जो चीज़े है पहले से मैनेजमेंट हमारे पुरूव जो उसे है यहां पर करनी है तो इंटरनाशनल हिस्ट्री और फाइयर प्लान के बाद उससे रिलेटेड और भी जो अलग-अलग कंसेप्ट है वो हम डिसकेशन करेंगे नेक्स प्रेड से ठीक है समझ में आ रहा है आपको उपर से जा रहा है ओके डाउट होंगे तो आप डाउट निकाल के रखो हम वो डाउट स्वाल करके आगे बढ़ेंगे ठीक है